नमस्कार, BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। हर साल उनतीस जनवरी को दिल्ली के विजय चौक पर बीटिंग the retreat समारोह का आयोजन होता है। इससे गणतंत्र दिवस समारोह का समापन होता है। बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी सेना की वापसी का प्रतीक है। इस दौरान राष्ट्रपति सेनाओं को अपने बैरकों में लौटने की इजाजत देते हैं। दुनिया के कई देशों में बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी की परंपरा है।
भारत में उन्नीस सौ पचास के दशक में इसकी शुरुआत हुई थी। तब भारतीय सेना के मेजर रॉबर्ट ने सेनाओं के बैंड्स के डिस्प्लेसेस के साथ इस सेरेमनी को पूरा किया था। इस समारोह में राष्ट्रपति मुख्य अतिथि रहते हैं। उनके आते ही उन्हें नेशनल सैल्यूट दिया जाता है। इसके बाद राष्ट्रगान जनगण मन होता है। तीन सेनाओं के बैंड मिलकर पारंपरिक धुन के साथ मार्च करते हैं। बैंड के बाद रिट्रीट का बिगुल वादन होता है। इसी दौरान बैंड मास्टर राष्ट्रपति के पास जाते हैं और बैंड वापस ले जाने की अनुमति लेते हैं। इसका मतलब होता है कि छब्बीस जनवरी का समारोह पूरा हो गया। बैंड मार्च वापस जाते हुए सारे जहां से अच्छा की धुन बजाते हैं। बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी सदियों पुरानी परंपरा है। ये तब से ही चली आ रही है जब सूर्यास्त के बाद जंग बंद हो जाती थी। जैसे ही बिगुल बजाने वाले पीछे हटने की धुन बजाते थे, वैसे ही सैनिक लड़ाई बंद कर देते थे और युद्ध भूमि से पीछे हट जाते थे। जानकारी के मुताबिक सत्रहवीं सदी में इंग्लैंड में इसकी शुरुआत हुई थी। तब जेम्स दो ने शाम को जंग खत्म होने के बाद अपने सैनिकों को ड्रम बजाने, झंडा झुकाने और परेड करने का आदेश दिया था। उस वक्त इस समारोह को वॉच सेटिंग कहा जाता था। बीटिंग रिट्रीट की ये परंपरा ब्रिटेन, कनाडा, अमेरिका समेत दुनिया के कई देशों में है। भारत में पहली बार उन्नीस सौ बावन में बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी का आयोजन हुआ था। तब इसके दो कार्यक्रम हुए थे। पहला कार्यक्रम दिल्ली में रिगल मैदान के सामने मैदान में हुआ था और दूसरा लाल किले में।
नब्बे के दशक में बॉबी देओल इंडस्ट्री के बेस्ट एक्टर्स में शुमार थे। लंबे घुंघराले बाल, डैशिंग लुक्स और एक्टर की लंबी कदकाठी पर फैंस फिदा थे। लड़कियां बॉबी देओल को देखकर दीवानी हो जाती थी। बॉबी देओल लेजेंडरी एक्टर धर्मेंद्र के बेटे और सनी देओल के भाई है। बॉबी देओल ने फिल्म बरसात से साल उन्नीस सौ पचानवे में डेब्यू किया था। आज ही के दिन उन्नीस सौ उनहत्तर में उनका जन्म हुआ था।
बॉबी देओल का जन्म सत्ताईस जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को धर्मेंद्र और प्रकाश कौर के घर हुआ था। बॉबी सबसे पहले धर्मवीर फिल्म में बतौर चाइल्ड एक्टर नजर आए थे। बतौर लीड एक्टर उनकी पहली फिल्म बरसात थी, जो कि उन्नीस सौ पचानवे में रिलीज हुई थी। बॉबी को बरसात के लिए फिल्म फेयर का बेस्ट मेल डेब्यू अवार्ड का अवार्ड मिला था। बॉबी ने अपने करियर में बरसात, सोल्जर, बादल, बिच्छू और अजनबी जैसी कई फिल्में की है। बॉबी को हमराज के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था, लेकिन कुछ सालों बाद उन्हें काम मिलना बंद हो गया। बॉबी ने अपना करियर शुरू करने के एक साल बाद ही तान्या से शादी कर ली थी। तान्या बड़े बिजनेस घराने से ताल्लुक रखती है। मुश्किल दौर में उनकी पत्नी तान्या ने उन्हें फाइनेंशियली काफी सपोर्ट किया था। बॉबी की लाइफ में वो फेस भी आया था जब उनके पास दस सालों तक काम नहीं था। हताशा और निराशा में डूबे बॉबी को रेस तीन में सलमान ने जब ब्रेक दिया था। बी बी सी को दिए इंटरव्यू में बॉबी देओल ने कहा था, मैं हार चुका था, लेकिन मेरे परिवार ने मेरा साथ नहीं छोड़ा। हालांकि इतने सालों में बॉबी कभी किसी से काम मांगने नहीं गए। दो हज़ार सोलह में बॉबी दिल्ली के नाइट क्लब में डी जे तक बन गए थे। सलमान खान की फिल्म रेस थ्री के बाद बॉबी की किस्मत थोड़ी पलटी, लेकिन वेब सीरीज आश्रम ने तो उनके करियर में चार चांद लगा दिए। बॉबी देओल की जबरदस्त एक्टिंग ने इस वेब सीरीज में जान फूंक दी और लोगों के बीच यह सीरीज बहुत मशहूर हो गई। इसमें उन्होंने एक आध्यात्मिक बाबा का किरदार निभाया है। पहली सीरीज की सफलता के बाद इसका दूसरा सीजन भी रिलीज किया गया। अब फैंस बड़ी ही बेसब्री से आश्रम थ्री का इंतजार कर रहे हैं।
भारतीय प्रशासनिक सेवा में भारत की दूसरी महिला अधिकारी सरला ग्रेवाल ने पंजाब के अंतर्गत अनेक महत्वपूर्ण प्रशासनिक पदों पर कार्य किया था। सरला ग्रेवाल उन्नीस सौ छप्पन में शिमला की डिप्टी कमिश्नर बनाई गई थी। वे देश में इस पद पर दायित्व निभाने वाली पहली महिला अधिकारी थी। उन्नीस सौ तिरसठ में वे जब पंजाब सरकार के स्वास्थ्य विभाग की सचिव नियुक्त हुई थी। आज ही के दिन दो हज़ार दो में उनका निधन हुआ था।
अभूतपूर्व प्रशासनिक क्षमता रखने वाली मध्य प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल सरला ग्रेवाल का जन्म चार अक्टूबर उन्नीस सौ सत्ताईस को हुआ था। उनका कार्यकाल एक मार्च उन्नीस सौ नवासी से पाँच फरवरी उन्नीस सौ नब्बे तक रहा। पंजाब विश्वविद्यालय से मनोविज्ञान विषय में स्नातकोत्तर उपाधि में सर्वोच्च स्थान प्राप्त करने वाली वे पहली और सन उन्नीस सौ बावन में भारतीय प्रशासनिक सेवा में प्रवेश करने वाली वे भारत की दूसरी महिला थी। उन्नीस सौ छप्पन में वे शिमला की डिप्टी कमिश्नर बनाए गए। देश में यह दायित्व संभालने वाली वे पहली महिला अधिकारी थी। इस तरह सन उन्नीस सौ बासठ में वे पहली आई ए एस अधिकारी थी जिन्हें शिक्षा संचालक बनाया गया था। पंजाब प्रदेश में अनेक महत्वपूर्ण प्रशासनिक पदों पर उन्होंने कार्य किया। राज्य में युवा और प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रमों का कुशलतापूर्वक संचालन किया। इसके लिए वे रूस में माध्यमिक शिक्षा प्रणाली का अध्ययन भी करने गई थी। ब्रिटिश काउंसिल की छात्रवृत्ति पर दस महीने तक लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में विकासशील देशों में सामाजिक सेवाओं के स्वरूप का गहन अध्ययन किया। शिक्षा पाठ्यक्रमों में स्वास्थ्य शिक्षा और समाज कल्याण सेवाओं की महत्ता पर उन्होंने जोर दिया था। चौहत्तर वर्ष की आयु में तपेदिक से पीड़ित ग्रेवाल का चंडीगढ़ में उनतीस जनवरी दो हज़ार दो को लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया।